साथियों नमस्कार, जीके से एक और उपयोगी क्लास। टॉपिक रहेगा भारत की प्रमुख नदियाँ और इनसे संबंधित महत्वपूर्ण और उपयोगी क्वेश्चन। लगभग छप्पन सवाल हैं इस वीडियो में जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों ये video UP police, SSC GD, MTS, CGL, CHSL, RRB का कोई एग्ज़ाम हो या एसएससी का कोई एग्ज़ाम हो, सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और उपयोगी है, तो अंत तक जरूर देखिएगा इस वीडियो को। सबसे पहला सवाल लगा देता हूँ स्क्रीन पे। सबसे पहला सवाल है, तिब्बत में बहने वाली नदी, नदी का नाम है सांगपो, निम्नलिखित में से किससे होकर भारत में प्रवेश करती है? यानी पूछने का सेंस है किस राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है। सीजीएल एग्जाम था दो हज़ार दो का, जहां इस क्वेश्चन को रिपीट किया गया था, पूछा गया था। अब बताइए सांगपो कहां से होकर भारत में आती है? तो देखिए सबसे पहले सवाल के लिए पहला ही ऑप्शन ठीक है, अरुणाचल प्रदेश से होकर भारत में प्रवेश करती है सांगपो। अरुणाचल प्रदेश भारत का सबसे पूर्वी राज्य है जिसकी राजधानी ईटानगर है, और अरुणाचल प्रदेश को इसलिए सबसे पहले सबसे पूर्वी राज्य की संज्ञा दी जाती है क्योंकि यहाँ सबसे पहले सूर्य उदय होता है, याद रखना। देखिए अरुणाचल प्रदेश का सबसे पूर्वी बिंदु पूछा जाता है तो सबसे पूर्वी बिंदु है किबीथू, ठीक है ना, किबीथू सबसे पूर्वी बिंदु है। और पश्चिमी बिंदु की मैं बात करता हूं तो सरक्रीक एक जगह है गुजरात में। उत्तरी बिंदु की बात करता हूं तो इंदिरा कॉल, ये जे एंड के की तरफ है। और दक्षिणी बिंदु जो कि तमिलनाडु की तरफ है तो वो है भैया आपका इंदिरा पॉइंट, याद रखना। आगे बात करते हैं सवाल नंबर दो की, सिंधु नदी की लंबाई उतनी है जितनी की ब्रह्मपुत्र नदी की। अब यहाँ एक तो सिंधु नदी और एक ब्रह्मपुत्र नदी, दोनों की लंबाई पता चल जाएगी आप लोगों को। सत्ताईस सौ किलोमीटर है, उनतीस सौ, तीन हज़ार या फिर तैंतीस सौ किलोमीटर है। यूपी पीसीएस एग्जाम ने पूछा था दो हज़ार बारह में इस क्वेश्चन को, ठीक है ना। तो याद रखना ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदी की जो लंबाई है वो है उनतीस सौ किलोमीटर, याद रखो। जो सिंधु जल समझौता है वो भारत और पाकिस्तान के मध्य है, याद रखना ये चीज़ भी। दूसरा चीज़ आपको ये याद रखनी है, जो सिंधु नाम से एक सभ्यता थी, सिंधु सभ्यता, ये रावी नदी के किनारे पर स्थित थी। रावी नदी के किनारे पर सिंधु सभ्यता की जो खोज थी दोस्त, ये दयाराम साहनी ने की थी, याद रखो। सर जॉन मार्शल की अध्यक्षता में इसकी खोज की गई थी। वहीं एक सिंधु सभ्यता से ही रिलेटेड एक नगर था मोहनजोदड़ो, है ना, मोहनजोदड़ो जो कि सिंधु नदी के किनारे पर स्थित था, याद रखो, ठीक है ना। राखलदास बनर्जी ने उन्नीस सौ बाईस में मोहनजोदड़ो की खोज की थी जो कि सिंधु नदी के किनारे पर स्थित था, याद रखो। और हड़प्पा रावी नदी के किनारे पर स्थित था, तो ये क्वेश्चन आप लोग थोड़ा सा याद रखना। सवाल नंबर तीन को देखो। सवाल नंबर तीन है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप मांजुली, एक क्वेश्चन क्लियर, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? मांजुली का निर्माण करने वाली नदी कौन सी है? जो मांजुली, जो कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, इसका निर्माण किसने किया था? एसएससी स्टेनोग्राफर परीक्षा 2011 में यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका निर्माण करने वाली जो नदी है दोस्त, वो है आपकी, याद रखना, ब्रह्मपुत्र। तो ऑप्शन सी ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी। ये मांजुली नदी द्वीप जो है सबसे बड़ा, इसका निर्माण करती है ब्रह्मपुत्र। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर चार की तरफ। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम होता है? तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से सिंधु का, सतलज का, है ना, ब्रह्मपुत्र का, या फिर इनमें से सभी, ऑल ऑफ these. तो देखिए तिब्बत की मानसरोवर झील से सिंधु नदी भी निकलती है, सतलज भी निकलती है, ब्रह्मपुत्र भी निकलती है, यानी all of these, option D बिल्कुल ठीक हो जाएगा दोस्त इसके लिए। आगे बात करते हैं सवाल नंबर पाँच की। निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? अर्थात यहाँ से शुरू करेगी, इस तरफ की ओर जाएगी, दक्षिण से उत्तर की ओर कौन सी नदी बहती है इनमें से? बेतवा, गोदावरी, कावेरी या फिर कृष्णा। तो याद रखना इसका सही answer है बेतवा नदी, वो नदी है जो दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है। तो इस प्रकार ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। एसएससी ने 2011 में इस क्वेश्चन को पूछा था। आगे बढ़िए सवाल नंबर छह की तरफ। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से नदी भेड़ा घाट के समीप कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है, कौन सी नदी है? जो नदी भेड़ा घाट के समीप कपिल जलधारा प्रपात का निर्माण करती है। एसएससी सीएचएसएल एग्जाम 10+2 में यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो सही answer था इसका वो था नर्मदा नदी। नर्मदा जो कि अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है, एमपी मध्य प्रदेश से होकर प्रवाहित होती है। बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। और ये भेड़ा घाट के समीप कपिल जलधारा जलप्रपात का निर्माण करती है नर्मदा नदी। अगले सवाल पे आ जाइए, सवाल नंबर सात। निम्नलिखित में से कौन सी नदी ज्वारंद मुख का निर्माण करती है? ज्वारंद मुख का निर्माण सीजीएल ने 2016 में इस क्वेश्चन को पूछा था। याद रखना जो ज्वारंद मुख का निर्माण करती है वो निर्माण करती है दोस्त नर्मदा नदी। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट। आ जाइए अगले सवाल पे। प्रायद्वीपीय भारत की निम्नलिखित में से कौन सी शेष तीन से विशिष्ट रूप से भिन्न है? कौन सी नदी? कौन सी नदी? ये नदी किसी एक प्रकार से एक समूह बनाती है लेकिन एक नहीं बनाएगी इसमें से। तो कावेरी, कृष्णा और गोदावरी ये तीनों एक समूह बनाती हैं, याद रखना कावेरी, कृष्णा और गोदावरी, लेकिन इनमें से भिन्न है वो है नर्मदा नदी। ऑप्शन यहाँ आपका डी बिल्कुल राइट हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती, है ना, एस्चुरी नहीं बनाती कौन सी नदी है? तो याद रखना एक महानदी है, महानदी ये एस्चुरी का निर्माण नहीं करती। ए विकल्प बिल्कुल ठीक हो जाएगा इसके लिए। सवाल नंबर दस देखिए, भारत की निम्नलिखित में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछ लिया। तो कौन सी नदी है जो डेल्टा नहीं बनाती? तो वो ताप्ती नदी है। इनमें से ताप्ती, ताप्ती नदी डेल्टा का निर्माण जो है वो नहीं करती। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन भूमिबद्धित नदी है? जो भूमिबद्धित नदी है वो कौन सी नदी है दोस्त इनमें से? तो याद रखना लूनी नदी, जो कि कच्छ के गुजरात की रण से निकलती है, है ना, और लूनी नदी है, याद रखना ये चीज। आगे बढ़ते हैं, मानस किस नदी की उपनदी है? मानस किस नदी की उपनदी है? तो दोस्त याद रखना जो मानस है वो ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी है। कौन सी नदी की? ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी है। डी ऑप्शन ठीक है। अगला सवाल करते हैं, सवाल नंबर तेरह, निम्नलिखित में से भारत में सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली नदी कौन सी है, जिसमें ज्वार सबसे ज्यादा आता है, ज्वार भाटा? तो याद रखना कोलकाता में स्थित है हुगली नदी। हुगली नदी याद रखना ये भारत में सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली नदी है। अगले सवाल को कवर करिए, नदियों के जोड़े या नदियों को जोड़ने की जो योजना है इसका प्रस्ताव किसके शासनकाल में भारत में रखा गया था? किसके शासनकाल में नदियों को जोड़ने का जो काम है वो किया गया था? तो याद रखना वो थी राजग सरकार। राजग सरकार थी जिसके शासनकाल में नदियों को जोड़ने का प्रस्ताव आया था। पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन कर लीजिए, निम्नलिखित नदियों में से कौन अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए कुख्यात है? अर्थात सबसे ज्यादा मार्ग बदलने वाली नदी कौन सी है? तो याद रखना कोसी नदी। कोसते रह जाते हैं उस इस नदी को कोसते, क्योंकि ये नदी सबसे ज्यादा मार्ग बदलती है। भारत में सबसे बड़ा नदी मुख किस नदी के मुख पर स्थित है? सबसे बड़ा मुख किस नदी के? तो याद रखना हुगली नदी है, हुगली है ना, सबसे बड़ा नदी मुख इसी के मुख पर है, इसी नदी के मुख पर है, याद रखो। अगले सवाल पर आ जाइए, पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? पंजाब के लिए सबसे महत्वपूर्ण नदी दोस्त कौन सी है? तो वो है सिंधु नदी। ऑप्शन ए बिल्कुल इसमें राइट answer हो जाएगा दोस्तों। अगले सवाल की तरफ चलता हूं, सवाल नंबर अठारह, निम्नलिखित में से कौन सी नदी विंध्यन तथा सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के मध्य से होकर गुजरती है? तो कौन सी नदी है जो विंध्यन तथा सतपुड़ा के मध्य से होकर गुजरेगी? तो वो है भैया नर्मदा नदी। याद रखो ये चीज़, विंध्यन की पहाड़ी और सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के बीच से होकर गुजरती है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? बाद बाकी सभी बंगाल की खाड़ी में गिरती है, लेकिन एक नदी है इनमें से जो अरब सागर में गिरेगी, उस नदी का नाम है दोस्त माही नदी। ऑप्शन सी ठीक है।
अगले सवाल पे आ जाइए, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? यूपी पुलिस ने इस क्वेश्चन का है ना रिपीट कर लिया, अब की बार पूछे पूछा गया ये क्वेश्चन। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी का नाम है दोस्त गोदावरी, ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं, अमरकंटक में कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो अमरकंटक की पहाड़ियों से जो निकलती है, मैंने आपको बताया था नर्मदा नदी, ये अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है, ए ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर तेईस देखिए दोस्त, तेईस नंबर है, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक भी कहा जाता है? बिहार में उसके कारण बहुत ज़्यादा बाढ़ आ जाती है, बिहार का दुख कह सकते हैं। तो भाई बिहार यानी हार जाओगे तो कोसते रह जाओगे, कोसी नदी बिहार है ना, बिहार का शोक है कोसी नदी। ऐसे ही बंगाल का शोक है दामोदर नदी, याद रखना। आगे निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालय से परे की नदी है? अर्थात जिसका उद्गम हिमालय में नहीं होता, तिब्बत की मानसरोवर झील के पास से होता है, उसका नाम है सतलज, याद रखो। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित नदियों में से कौन एक विनाशक नदी कहलाती है? बहुत ज़्यादा विनाश करती है, है ना, बार बार मार्ग बदलती है अपने, उस नदी का नाम है दोस्त कोसी नदी, जो कि विनाशक नदी भी बोली जाती है। अगला सवाल करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? बार बार ये रिपीट हुआ क्वेश्चन, तो मैंने बताया था दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहा जाता है दोस्त। अगले सवाल पे आ जाइए, सवाल नंबर 26, तवा किसकी सहायक नदी है? तवा 26 नंबर क्वेश्चन है, तवा किस नदी की सहायक नदी है दोस्त? याद रखना जो तवा है वो नर्मदा नदी की सहायक नदी है, इसलिए बी विकल्प बिल्कुल ठीक कर दो। अगला सवाल करिए, सवाल नंबर 27, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रारंभ में अरुण नदी के नाम से जानी जाती थी? अरुण नदी के नाम से कौन सी नदी है जिसे प्रारंभ में अरुण के नाम से जानते थे दोस्त? वो कोसी नदी है जिसे प्रारंभ में अरुण के नाम से जानते थे। C H S L exam ने पूछा था इस क्वेश्चन को, याद रखना ये चीज़ भी, और 2011 का एग्जाम था। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? एक और इंपॉर्टेंट सवाल, उड़ीसा का शोक किस नदी को कहा जाता है दोस्त? महानदी को कहा जाता है, महानदी को उड़ीसा का शोक कहते हैं दोस्त। अगले सवाल पे आ जाइए, कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? भ्रंश द्रोणी से होकर कौन सी नदी बहती है? तो याद रखना नर्मदा नदी है ये, ये भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है। बीपीएससी ने इस क्वेश्चन को पूछा था 2019 में। निम्नलिखित में से वह कौन सी नदी है, है ना, जो एक विभ्रंश घाटी यानी रिफ्ट वैली से होकर बहती है? ये क्वेश्चन भी रिपीट होता देखा है मैंने। तो रिफ्ट घाटी से जो होकर बहती है वो ही दोस्त नर्मदा नदी है, अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? एक बार फिर ये क्वेश्चन आ गया और ये यूपी पुलिस ने अब की बार ही पूछा है, गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से वह कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है? तो भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है अर्थात भारत के बाहर से है, तो दोस्तों वो घाघरा नदी है। यहाँ इसमें से घाघरा नदी ये भारत के बाहर से उद्गम है इसका।
निम्नलिखित में से वह कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारतीय क्षेत्र में नहीं है? तो भारतीय क्षेत्र में जिसका उद्गम नहीं है दोस्त वो है ब्रह्मपुत्र नदी, है ना। ब्रह्मपुत्र तिब्बत की तरफ से बहकर आती है दोस्त ये। निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम भारत में नहीं है? तो देखिए ब्रह्मपुत्र का नहीं है तो यहाँ पे सतलज का नहीं होगा, क्योंकि ब्रह्मपुत्र सतलज मैंने आप लोगों को कराया था, है ना। ये मानसरोवर झील की तरफ से निकलती है, याद रखो। आगे ये निम्नलिखित में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश से निकलती है और खंबात की खाड़ी में गिरती है? पैंतीस नंबर सवाल, तो वो माही नदी है दोस्त। माही नदी वो नदी है जो मध्य प्रदेश से निकलती है और खंबात की खाड़ी में जाके गिर जाती है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से भारत में ये तल छट को प्रवाहित करने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? जो तल छट को प्रवाहित करती है उसका नाम, नदी का नाम है ब्रह्मपुत्र नदी, ऑप्शन डी ठीक है। अगले सवाल पे आ जाओ, सवाल नंबर सैंतीस, निम्नलिखित नदियों में से है ना लंबाई का सही अवरोही क्रम कौन सा है? अवरोही का मतलब घटता हुआ। सबसे बड़ा जो है याद रखना वो है ब्रह्मपुत्र नदी का, फिर गंगा, फिर गोदावरी और फिर आएगी नर्मदा। तो ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है, ब्रह्मपुत्र, गंगा, गोदावरी और नर्मदा। सबसे बड़ा ब्रह्मपुत्र का है, दूसरा नंबर पे गंगा का, तीसरे गोदावरी और चौथे नंबर पे आएगी नर्मदा। अगला ये भारत की वृद्धतम नदी कौन सी है? वृद्धतम का मतलब विशाल नदी, तो अगर वृद्धतम नदी पूछा जाए तो बड़ी नदी भारत की सबसे बड़ी वो है गंगा। अड़तीस नंबर में भी ठीक है। अगला देखो, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट है, तो बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है गंगा नदी को? इसमें जाना जाता है पद्मा कहा जाता है, पद्मा, ऑप्शन सी ठीक है। चालीस, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? गंगा और ब्रह्मपुत्र की जलधारा जो है वो संयुक्त रूप में जब इसे जोड़ते हैं तो नाम इसका मेघना हो जाता है, मेघना के नाम से जानी जाती है गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा। निम्नलिखित में से किस नदी के मुहाने पर डेल्टा नहीं बनता? यह क्वेश्चन पहले भी आया था। तापी नदी, तापी नदी वो नदी है जिसके मुहाने पर डेल्टा का निर्माण नहीं होता। बयालीस नंबर क्वेश्चन करिए, दक्षिण भारत की पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? तो दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी है जो दो भागों में प्रवाहित करती है? वो करती है नर्मदा नदी, ऑप्शन बी ठीक है। अगले सवाल पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किस नदी को वृद्ध गंगा अर्थात बूढ़ी गंगा भी कहा जाता है? तो वृद्ध गंगा अर्थात बूढ़ी गंगा के नाम से जानी जाती है गोदावरी नदी। अगला सवाल है चवालीस नंबर, वैन गंगा तथा पैन गंगा किसकी सहायक नदी हैं? सवाल नंबर चवालीस, वैन गंगा तथा पैन गंगा ये ही दोनों ही गोदावरी नदी की सहायक नदी हैं, इसलिए ऑप्शन डी ठीक है। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत की सबसे लंबी नदी जिसका उद्गम तथा मुहाना दोनों ही भारतीय क्षेत्र में है, ठीक ना, भारत के क्षेत्र में है, ठीक है ना, तो सही answer हो जाएगा भारत की सबसे लंबी नदी जिसका उद्गम तथा मुहाना दोनों ही भारतीय क्षेत्र में स्थित है, नाम है उसका गोदावरी, ऑप्शन ए ठीक है।
अगला सवाल आइए, सवाल नंबर छियालीस, कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य है? कावेरी जल विवाद, तो सही answer है कर्नाटक तथा तमिलनाडु के बीच ये विवाद है कावेरी नदी के जल विवाद को लेके। निम्नलिखित में से कौन सी नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? सैंतालीस नंबर क्वेश्चन में तो कृष्णा की जो सहायक नदी नहीं है वो है अमरावती, याद रखना ऑप्शन सी ठीक है। अगला सवाल, सवाल नंबर अड़तालीस, लूनी नदी किस में गिरती है? एसएससी सीजीएल ने पूछा था इस क्वेश्चन को। तो जो लूनी है वो गिरती है कच्छ के रण में जाके, कच्छ का रण यानी गुजरात के रण में जाके गिरती है। नर्मदा नदी का अधिकांश भारत, भारत के किस राज्य में बहता है? तो जो नर्मदा नदी है इसका अधिकांश जो भाग बहता है वो भारत की मध्य प्रदेश राज्य में बहता है, जिसकी राजधानी भोपाल है। कहाँ भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा बन जाती हैं? कहाँ पे गंगा का निर्माण होता है? देखिए दो जलधारा आती हैं, एक भागीरथी के नाम से, एक अलकनंदा के नाम से, और ये देवप्रयाग में आकर, देवप्रयाग में आकर गंगा नदी का निर्माण करती हैं देवप्रयाग में। आगे आइए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ में है, कावेरी का उद्गम आंध्र प्रदेश में है। देखिए कावेरी का उद्गम आंध्र प्रदेश में है, यही सत्य नहीं है इसमें। अगला, सुंदरवन डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? अगला क्वेश्चन है, जो सुंदरवन डेल्टा है वो नदी गंगा व ब्रह्मपुत्र निर्माण करती है इसका, पश्चिम बंगाल में है सुंदरवन डेल्टा। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम क्रम से किस स्थान से होता है? जो गंगा है ये कहाँ से निकलती है? तो जो गंगा निकलती है उत्तराखंड से और ब्रह्मपुत्र नगल-, निकलती है तिब्बत से, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक है इसमें, तिब्बत में मानसरोवर के पास से निकलती है ये। अगला, क्षिप्रा नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? उज्जैन की तरफ ये प्रवाहित होती है, क्षिप्रा के सहारे ही बसा हुआ उज्जैन। तो निम्नलिखित में से क्षिप्रा नदी किसकी सहायक नदी है? जो क्षिप्रा है वो चंबल की सहायक नदी है, बी ऑप्शन ठीक है इसमें। सवाल नंबर पचपन देखो, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत में नहीं है? भारत के बाहर से होकर बहती है, ये है इसमें ब्रह्मपुत्र, तिब्बत में मानसरोवर के पास से निकलती है, ऑप्शन सी ठीक है। और छप्पन नंबर सवाल है, महानदी, नर्मदा तथा सोन नदियां कहाँ से निकलती हैं? तो भाई याद रखना, महानदी, नर्मदा तथा जो सोन नदी है ये अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती हैं, ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक है। तो नदियों से छप्पन सवाल थे इसमें।